अबास अंसारी ने मुक्तार अंसारी की कबर पर फातिहा पढ़ने के लिए सुप्रेम कोट से इजासत मांगी है सुप्रेम कोट यूपी सरकार को नोटस वारी कर जवाब मांगा है सुप्रेम कोट 9 अप्रेल को मामले की सुनवाई करेगा अबास अंसारी ने मुक्तार अंसारी के कबर पर 10 अप्रेल को फातिहा पढ़ने की इजास्त मांगी है इससे पहले जब मुक्तार अंसारी को दफनाया गया था उस वक्त भी शामिल होने की परमीशन मांगी गई थी अब अबास अनसारी ने सुप्रीम कोर्ट से इजास्त पागी है एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं अबास अंसारी ने मुक्तार अनसारी के कबर पर दस अपरेल को फातिहा पढ़ने की इजास्त पागी है और इससे पहले जब सुपुद्रेखाक किया गया था उस वक्त भी अब्स अंसारी ने शामिल होने के लिए हाई कोड पे अरजी दायर की थी मांग की गई тी परमीशन मांगी गई थी लेकिन उस वक्त अब्स अंसारी शामिल नहीं हो पाये था अब एक अर्जी सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है और पर्मीशन मांगी गई है जारजानकारी के साथ में सुशील पांडे जुड़ गए हैं समधाता सुशिल पहले हाई कोट से पर्मीशन मांगी गई थी अब सुप्रीम कोट से पर्मीशन मांगी गई है फातिहा पढ़ने की बताईए क्या ज़ान कारी आपके पास जिदे के साब तोर से अब्बास अंसाजी की तरफ से कियाचिका सुप्रीम कोट में दाखिल की गई है कि वो मुक्तार अंसाजी के कबर पर फातिहा पढ़ना चाहते हैं जो फिलहार कारिकरम दस्ताजिक के लिए है लिहाजा उन्हें इजाज़त दी जाए कि वो अपने पिता कोट ये तरह करेगा कि अब्बास अंसाजी को मुक्तार अंसाजी की कबर पर फातिहा पढ़ने की इजाज़त दी जाए या ना दी जाए देखना ये भी होगा कि यूपी सरकार की तरफ से जो जबाब आता है उस जबाब में यूपी सरकार क्या कहती है कि अब्बास आप हमारे साथ बने रहेंगे एक और खबर लेते हैं फिर उस पर और अधिक आप से जानकारी लेंगे तो खबर हम आपको बता दे उत्तर प्रदेश मदर्सा एक्ट को रद्ध करने के हाई कोट के फैसली को लेकर आप सुप्रम कोट में सुनवाई हो रही है चेफ जस्टिस डी वाई चंदरचूर, जस्टिस जेबी, परदीवाला और जस्टिस मनोच मिश्रा के बेंच इस सुनवाई को कर रही है इलाबाद हाई कोट के लखनव बिंच द्वारा उत्तर प्रदेश बूर्ड और मदर्सा एजुकेशन एक्ट 2004 को आज समवधारे करार दिये जाने को सुप्रम कोट में चुनावती दी गई है मदर्सा बूर्ट की तरह से सिंगवी ने कहा है कि हाई कोट का आधिकार नहीं बनता कि वो इस एक्ट को रध करे 17,46 इस फैसले से प्रभावित हुए है इस फैसले से करीब 25,000 मदर्से प्रभावित हुए है और आज तो ये भी कहा गया है आज इस तरह से यूपी सरकार की तरह से एक नोटेस आया है कि जो भी मदर्से किसी भी बोर्ट से उनका एफलिएशन नहीं है उनको तुरंत बंद किया जाए उनको चुन्नेत किया जाए अब ऐसे में फैसला आ रहा है सुप्रिम कोट में से लेकर सुशिल हमारे साथ चुड़े हुआ हैं सुशिल कितने बचे से इस पर सुनवाई शुरू हो गई या फिर शुरू हो चुकी है सुनवाई इस मामले पर सुनवाई अभी सुप्रिम कोट में चल रही है वो तमाम फिलहाल चीजें पढ़ाई जाती है लेकिन जिस तरह का फैसला हाई कोट में लिया उस फैसले से लगवाग 25,000 मदस्ते एफेक्ट हो रहे है और ऐसे में हाई कोट के आदेश पर ततकार रोक लगाई जाए लेकिन चीफ जस्टिस इस पूरे मामले में तमाम तत्यों को देख रहे है तमाम फिलहाल पाईल देख रहे है हलाकि ये भी कहा गया है अब सेक मनु सिंग्वी के द्वारा की यूपी सरकार के द्वारा ही इस पूरे मामले में इजाज़त दी गई थी तो रचानक इस परकार का फैसला लेना कहीं न कहीं जो फिलहाल समयधानिक अधिकार है उसका वाइलेशन करता है लिहाजा इस परकार के आदेश पर ततकार रोक लगाई जाए क्योंकि वहाँ पर पढ़ाई ना होने की बात नहीं कहीं जा सकती है और जिस तरह यूपी सरकार क नोटीस जारी कर जवाब तलब करे लेकिन चुकी अभी इस पूरे मामले में मदरसा बोर्ट की तरफ से ही वकील अपनी दरील रख रहे है यूपी सरकार की तरफ से दलीले नहीं रखी गई है लेकिन मदरसा बोर्ट की तरफ से सिधे तोर पर ये कहा गया है कि उनके साथ कह नहीं नहीं एक तरफा फैसला हाई कोट ने लिया है लिहाज़ा सुप्रीम कोट इस पूरे फैसले का परिक्षान करें तो देखना बेर दहम होगा कि ठोड़ी देर में सुप्रीम कोट इस पूरे मामले में क्या कुछ आहाएं मादए ही जारी करता है लेकिन अभी आब शेक मन